Namaste Dosto, मेरी channel में आपका फिर से स्वागत है। इस वीडियो में हम सीखेंगे hand lettering और इसके लिए आप नॉर्मल स्केच पेन्स और पेन्स अवेलेबल जो होते हैं वही यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जनवरी को लिखने के लिए आप जनवरी को अपने नॉर्मल कर्सिव हैंडराइटिंग में लिख लीजिए। फिर जो नीचे जाने वाली स्ट्रोक है उसको एक मोटी ब्लैक स्केच पेन की मदद से ट्रेस कर लीजिए। इससे लगेगा कि आपने calligraphy में जनवरी को लिखा है। नेक्स्ट फरवरी के लिए हम फरवरी को पिंक स्केच पेन की मदद से ब्लॉक लेटर्स में लिख लेंगे। फिर एक ब्लैक पेन की मदद से उसमें कर्सिव में लिखेंगे और इस तरह से कि हर एक लेटर हर एक लेटर के अंदर कर्सिव में लिखा जाए, इस तरह। नेक्स्ट मार्च के लिए हम स्मॉल लेटर्स में मार्च लिखेंगे और उसको एजेस पे हॉरिजॉन्टल लाइंस कर देंगे। फिर स्केच पेन जो मोटी है उसकी मदद से सारी जो वर्टिकल लाइंस है उसको ट्रेस करेंगे। नेक्स्ट है अप्रैल। अप्रैल के लिए हम कुछ सर्कल्स बनाएंगे। फिर पेंसिल की मदद से उसमें अप्रैल लिख लेंगे। अभी एक ब्लैक पेन की मदद से उस अप्रैल की आउटलाइन को ट्रेस करेंगे। ट्रेस करने से बबल फॉन्ट्स क्रिएट हो जाएंगे। फिर आई को और एल को और जो ए और पी के अंदर जो सर्कल्स है वो भी बना लेते हैं। पेंसिल आउटलाइन को हम इरेज कर लेंगे एक इरेजर की मदद से। अच्छे से इरेज कर लिया। फिर एक पिंक स्केच पेन की मदद से जो बबल बनाए हैं उसको हम शेडो इफेक्ट देंगे। तो सिर्फ एक साइड पे इस तरह से लाइंस बनाएंगे। फिर ब्लैक स्केच पेन की मदद से बाकी का एरिया ऐसे फिल कर लेंगे। तो ये हो गए हमारे बबल फॉन्ट्स। नेक्स्ट मई। मई को आप सिंपली पेंसिल की मदद से लिखें और फिर ब्लैक पेन की मदद से उसकी आउटलाइन को ट्रेस करें तो बबल फॉन्ट्स क्रिएट हो गए। फिर पेंसिल आउटलाइन को इरेजर की मदद से रब कर लें। अब एक पिंक स्केच पेन की मदद से उसमें पोल्का डॉट्स बना दें। तो ये हो गया हमारा मई। नेक्स्ट पिंक स्केच पेन की मदद से जून को स्मॉल लेटर्स में लिखें। स्मॉल लेटर्स के लिखने के बाद उसको हम शेडो इफेक्ट देंगे। तो इसका जो डाउनवर्ड एरिया है और राइट एरिया है उसको ही सब आउटलाइन करेंगे, जिससे कि एक शेडो इफेक्ट क्रिएट हो इस तरह से।
नेक्स्ट जुलाई को हम कर्सिव में लिखेंगे और कर्सिव में लिखने के बाद उसके जो डाउनवर्ड स्ट्रोक को हम हॉलो थिक बनाएंगे इस तरह से। थिक बनाने के बाद उसको कलर कर देंगे। नेक्स्ट अगस्त को हम ग्रीन स्केच पेन की मदद से कर्सिव हैंडराइटिंग में लिखेंगे। फिर इसमें जैसे कि हमने जून के साथ किया था वैसे ही थ्री डी इफेक्ट देंगे, जिसमें डाउन और राइट आउटलाइन को ही हम करेंगे। अगस्त के बाद अब बारी है सितंबर की। सितंबर के लिए हम ग्रीन स्केच पेन की मदद से सितंबर को ब्लॉक लेटर्स में लिखेंगे। अभी एक डार्कर ग्रीन स्केच पेन की मदद से जो उसका आधा नीचे का हिस्सा है उसको हम लिखेंगे। फिर एक ब्लैक पेन की मदद से उसकी पूरी आउटलाइन को ट्रेस कर देंगे। ये हो गया हमारा सितंबर। अक्टूबर के लिए ग्रीन स्केच पेन की मदद से अक्टूबर को कर्सिव हैंडराइटिंग में इस तरह से लिखेंगे। फिर जैसे हमने सितंबर के साथ किया वैसे ही नीचे से आधे हिस्से को डार्क ग्रीन के स्केच पेन की मदद से फिल करेंगे। फिर ऊपर डॉट्स करेंगे ताकि ऐसा लगे कि लाइट ग्रीन और डार्क ग्रीन एक दूसरे के साथ मिल रहे हों। फिर थ्री डी आउटलाइन करेंगे, मतलब डाउन और राइट साइड को ही आउटलाइन करेंगे। नेक्स्ट नवंबर के लिए नवंबर को कर्सिव में लिखें। फिर जो उसके डाउनवर्ड स्ट्रोक्स है उसको थिक करें। फिर एक ब्लैक स्केच पेन की मदद से उसके लोअर हिस्से को ब्लैक कलर कर दें और ऊपर को वाइट ही रहने दें। तो ये होगा नवंबर। फिर दिसंबर को सिंपली स्मॉल लेटर्स में लिखें। फिर एक ग्रीन स्केच पेन की मदद से उसको वापस ट्रेस कर लें। तो ये हो गया हमारा दिसंबर। ये hand lettering की कॉपी मैंने डिस्क्रिप्शन में नीचे अटैच की है, जो आप डाउनलोड कर सकते हैं ताकि आप इजीली इसको प्रैक्टिस कर सकें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय।